अब खबर Kota से है, जहां चिटफंड कंपनी बनाकर लोगों को अमीर बनाने के सपने दिखाकर करीब 100 करोड़ से ज्यादा की ठगी करने के मुख्य आरोपी ने कोर्ट में Surrender किया है। आरोपी मुरली मनोहर नामदेव लंबे समय से फरार था। पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी पर 10,000 का इनाम भी घोषित कर रखा था। अब आरोपी ने कोर्ट में पहुंचकर Surrender किया है, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया। जानकारी के मुताबिक कंपनी ने Kota संभाग के करीब 2,500 से 3,000 निवेशकों को चूना लगाया है। कंपनी के डायरेक्टर्स के खिलाफ गुमानपुरा, भीमगंज मंडी, जवाहर नगर, आरकेपुरम थाने में करीब 90 मामले दर्ज हैं। इन मामलों में 5 लोग पहले भी गिरफ्तार हो चुके हैं।
200 करोड़ की ठगी में आरोपित मुरली मनोहर नामदेव द्वारा कोर्ट में उपस्थित हुआ, जहां कोर्ट से उसे विभिन्न प्रकरणों में प्राप्त किया गया है। उसके लगभग 80 प्रकरण Kota शहर के विभिन्न थानों में दर्ज हैं। चूँकि अभी वो कोर्ट से प्राप्त किया गया है, उससे विस्तृत अनुसंधान किया जाएगा। उसके बाद ही उसके द्वारा इस पूरी वारदात को किस प्रकार से अंजाम दिया गया उसके संबंध में खुलासा किया जाएगा। अभी तक चूंकि इसमें मेन 3 आरोपी थे, मुरली मनोहर नामदेव, संजय कश्यप और हरिओम सुमन। तो इनमें से संजय कश्यप, मुरली मनोहर नामदेव गिरफ्तार हो चुके हैं, एक अभी बाकी है मेन आरोपियों में से। बाकी विभिन्न प्रकरणों में अलग अलग मुलजिम हैं। तो इस प्रकार लगभग अभी तक 10 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है।
हॉस्पिटल ले चलो। हॉस्पिटल ले चलो। हॉस्पिटल ले चलो।
और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं वरिष्ठ संवाददाता प्रणय विजय। प्रणय, क्या कुछ मामला है? 2,500 से 3,000 लोगों को 100 करोड़ से बड़ी ठगी बताई जा रही है, जिनको इतने लोगों को ठगी का शिकार बनाया है और Surrender कर दिया है कोर्ट जाकर। क्या कुछ अपडेट है इसे लेकर?
जी, ये एक बड़ा मामला था जो चिटफंड कंपनियां लोगों के गाढ़े पसीने की कमाई खा के भाग जाती है। एक उसका जीता जागता उदाहरण है Kota में कि अपेक्षा ग्रुप का था जो महाठगी प्रकरण है, इसमें इनामी आरोपी है जो MD Murli Manohar नामदेव है, उसने Surrender किया है। करीब पिछले 2 साल से ये प्रकरण चला आ रहा है और एक सीआई और एक हेड कांस्टेबल इसमें सस्पेंड हो चुके हैं 6 महीने पहले।
आरोपी पर आईजी ने किया था, 10,000 का इनाम घोषित कर दिया था। पूरा मामला जो है प्रकरण में बताना चाहता हूं कि चिटफंड कंपनी में बताकर लोगों को मतलब अमीर बनाने का सपना दिखाकर करीब 100 करोड़ से ज्यादा की ठगी कर ली थी लोगों ने। चिटफंड कंपनी थी, 5 साल से लगातार ये कार्य कर रही थी और 12 की मुख्यतः जो मुख्य आरोपी है वो 12 का है। इसने लोगों को पहले झांसा दिया, झांसा देकर बढ़िया मुनाफा दिया, बढ़िया ब्याज दिया, बड़े होटल्स में लगातार पार्टीज की और हर मंथली पार्टीज की, मतलब इस तरीके से पूरी तरीके से Kota के आकाश मॉल में ऑफिस लिया और लोगों के गाढ़े पसीने की कमाई इसमें मासिक रूप से और किश्तों के रूप में ली और ज्यादा ब्याज का, ज्यादा मुनाफा देने का भरोसा दिलाकर उनको शुरुआत में तो ये लोग ब्याज देते रहे और प्रॉपर तरीके से काम करते रहे, लेकिन इसके बाद में जब एक निश्चित अवधि हुई और एक अमाउंट ज्यादा इनके पास आ गया तो ये लोग फरार हो गए। तो इसमें से 5-7 आरोपी हैं जिनको डिटेन किया जा चुका है और मुख्य आरोपी है वो उसने कोर्ट के सामने Surrender कर दिया है। Kota पुलिस की भी ये बड़ी सफलता है क्योंकि पिछले 6 महीने से Kota पुलिस इन आरोपियों की तलाश कर रही थी और हजारों लोग इससे पीड़ित हैं, अपेक्षित हैं और 100 से ज्यादा एफआईआर इन लोगों के खिलाफ आरकेपुरम थाने में और Kota के विभिन्न थानों में दर्ज है। जी आशीष।
प्रणय, देखा जाता है आमतौर पर इतने मामले आते हैं इस तरह की चिटफंड कंपनियों के बावजूद इसके लोग इनसे जुड़ जाते हैं और इस तरह की ठगी का शिकार हो जाते हैं। तो क्या कारण है और उसके बावजूद भी लगातार इस तरह के मामले जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं? क्या इसमें कोई कानूनी कार्रवाई की कोई ढिलाई है कि इनको सजा नहीं मिल पाती है और ये मामले जो है लगातार ठगी करते रहते हैं?
जी आशीष, कानूनी कार्रवाई की तो कमी है ही सही, साथ में लोगों की अवेयरनेस की भी कमी है। हम आप देख सकते हैं पिछले 4-5 साल में चिटफंड कंपनियां लगातार भाग रही हैं। आदर्श क्रेडिट सोसाइटी का नाम ले लीजिए आप, संजीवनी क्रेडिट सोसाइटी है और ये सोसाइटीज हैं ये भाग रही हैं, लगातार लोगों को गाढ़े पसीने के लिए कमाई को लेकर उठ रही हैं, उसके बावजूद लोग सावचेत नहीं है। दरअसल ये लोग सोशल नेटवर्क मार्केटिंग से अपना जाल बिछाते हैं, लोगों को अपने आप में भर्ती करते हैं और वही लोग अपने रिश्तेदारों को, अपने मिलने जुलने वालों को झांसे में लेते हैं। ज्यादा मुनाफा देने का जो प्रलोभन है उसमें आदमी फंसता चला जाता है। शुरुआत में ये लोग अच्छा मुनाफा देते हैं, सही तरीके से काम करते हैं, लेकिन बाद में ये लोग एक न एक दिन फरार हो ही जाते हैं। तो निश्चित तौर पर ये कहा जा सकता है कि चिटफंड कंपनियां, क्रेडिट सोसाइटीज में लोग इन्वेस्ट नहीं करें। कितना भी जो ज्यादा मुनाफा दे रहा है वो कहीं ना कहीं गड़बड़ी करेगा, ये निश्चित तौर पर है, क्योंकि आरबीआई की स्पष्ट गाइडलाइन है, बैंक 6 से 7% का मतलब 6% का ब्याज देता है, उसको ज्यादा अगर कोई ब्याज दे रहा है 10% का, 11% का लालच दे रहा है, लुभावने सपने दिखा रहा है, तो कहीं ना कहीं गलती करेगा। वो पैसा कहाँ से देगा? मतलब जो गवर्नमेंट जिस चीज को इतना मुनाफा ब्याज नहीं दे पा रही है, तो ये आदर्श, ये सोसाइटीज वाले और चिटफंड कंपनी वाले किस तरीके से दे देंगे? लेकिन लोग थोड़ा इनकी मासूम है, इनकी ठगी का शिकार हो जाते हैं इसी वजह से, प्रलोभन की वजह से। तो लोगों को बचना चाहिए और इन लोगों में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। जी आशीष।
जी बिल्कुल प्रणय, और एक बड़ा खुलासा 100 करोड़ की ठगी का, और लोगों को बिल्कुल सावचेत होने का आवश्यकता है। बहुत बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए प्रणय।